नमस्कार दोस्तों डी फाइव चैनल हिंदी देख रहे सभी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदू स्वाक्त करता हूँ सदियों पहले आयरवेद पत्ती से उपचार किये जाते थे यह पत्ती आज भी बेहद कारगर है जड़ी बूटियों फल फूलों से मिलने वाले पोशक ततों का सही धंक से उपयोग करने से घर बैठे ही कई तरह के उपचार किये जा सकते हैं बहतरी नैचरल एंटिवाटक माने जाने वाली हल्दी को यदि दूद में मिलाकर सेवन किया जाए तो इसके अदबूत परिनाम मिलते हैं इन दोनों चीजों का सेवन अंदरूनी चोट के उपचार में रामवान है आईए आज आपको नैचरल एंटिवाटक बेहद गुनकारी हल्दी और दूद से मिलने वाले परिनामों के बारे में विस्तार से जानकारी परदान करते हैं चोट का करे उपचार हल्दी में अंटी बैक्टिरियल और अंटी सेप्टिक गुनों का भंडार है इनी गुनों के कारण चोट लगने पर इसका प्रयोग अधिक किया जाता है बारी चोट में इसके लेप से आराम मिलता है जबकि अंदरूनी चोट को जल्द ठीक करने के ल हिलाओं के महवारी के समय होने वाले दर्द में हल्दी वाला दूद बेहत गुनकारी है बच्चे को जनम देने के बाद शरीर को जल्दी सही करने के लिए हल्दी वाले दूद का जरूर सेवन करना चाहिए शारिरिक दर्द में देता है राहत शरीर में दर्द होने की स्थि और कलाइट्स का उपचार भी करता है तौचा को साफ करे बनाए खुबसूरत एंटी सेप्टिक वा एंटी बैक्टिरियल होने के कारण हल्दी को दूद संग पीने से तौचा में प्राकृतिक चमक पैदा होती है तौचा की समस्याओं जैसे इंफेक्शन, खुजली, मोहासों के बैक्टिरिया को धीरे-धीरे समाप्त कर देता है इससे हमारी तौचा साफ, स्वस्थ और चमकदार दिखाई देती है सदियों से शादी से पहले लड़की और लड़के के चेहरे बाजू और टांगों पर हल्दी का उप्टन लगाने की प्रंप्रा रही है रूई के फाहे को हल्दी वाले दूद में भीगो कर इस दूद को चेहरे पर लगाने से तौचा की लाली और चकते कम हो जाते है नीद ना आने की समस्या से मिलती है निजात यदि किसी कारण से नीद ना आने की समस्या है तो हल्दी वाला गरम दूद रात को भोजन के बाद सोने के आदे गंटे पहले पिएं नीद ना आने की समस्या हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी जोडों के दर्द में बेहद असरकारी जोडों के दर्द में हल्दी वाले दूद का प्रती दिन सेवन बेहद गुनकारी होता है गठिया बाय जोडों के जकडन मास पेशियों के खिचाव को दूर करने में मदद करता है इसे मास पेशियां लचीली होती है मौजूदा समय में बलड शुगर की समस्या से बड़ी संख्या से लोग पीडित हैं खून में शुगर की मात्रा अधिक होने की समस्या से निजात पाने के लिए हल्दी वाले दूद के सेवन से बलड शुगर में कमी आती है लेकिन अत्या धिक सेवन शुगर को भी कम कर देता है इसलिए माहिर से सला जरूर लें खून से टक्सिंस को दूर करता है और लिवर को साफ कर पेट से जुड़ी समस्याओं में आराम देता है हडियों को दे मजबूती रोजाना हल्दी वाला दूद पीने से शरीर को प्रयाप्त मात्रा में कैल्शियम मिलता है हडिया स्वस्त और मजबूत होती है ये गठिया के मरीजों को राहत पहुंचाता है कच्ची हल्दी को दूद में मिक्स कर पीने से लाफ मिलता है कान की समस्याओं में दे आराम हल्दी वाले गर्म दूद के सेवन से कान दर्द जैसी अन्ने कई समस्याओं में आराम मिलता है इससे श्रीर का रक्त संचार बढ़ जाता है इसके सेवन से कान दर्द में शिगर आराम मिलता है शरीर को स्टूडोल बनाने में करता है मदद एक गिलास दूद में आधा चमच हल्दी मिलाकर प्रती दिन पीने से शरीर स्टूडोल बनता है गुनंगने दूद के साथ हल्दी के सेवन से शरीर में जमा चर्बी कम हो जाती है भार कम करने का या बिहत अचूप तरीका है तो दोस्तो ये थी हल्दी वाले दूद के सेवन से होने वाले स्वास्त लाभों से जुड़ी जानकारी ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे जुड़े रहिए डी 5 चैनल हिंदी के साथ